हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल LL.B Videos में। आज हम बात करेंगे कि नशे की हालत में किए गए अपराधों में कितनी सज़ा मिलती है या फिर इस तरह के क्राइम को यानी अपराध को माफ़ किया जा सकता है। बात करेंगे भारतीय न्याय संहिता की धारा 23 के बारे में, जिसे पहले आईपीसी के सेक्शन 85 में डिफाइन किया गया था। यह एक ऐसे क्राइम की बात करता है जहां पर एक व्यक्ति को उसकी मर्जी के खिलाफ नशा करवाया गया हो या फिर कोई ऐसी नशीली चीज खिलाई गई जो उसे खिलाते समय उसे बताई नहीं गई थी या फिर उसकी मर्जी के खिलाफ उसे खिला दी गई थी। तो इस कंडीशन में जब उससे कोई गलत काम हो जाता है या कोई अपराध यानी क्राइम हो जाता है तो हमारा कानून इसके रिलेशन में क्या कहता है, चलिए जानते हैं। शुरुआती दौर में कॉमन लॉ में किसी नशे में आकर क्राइम किया हो तो उसके आधार पर छूट नहीं दी जाती थी। स्टार्टिंग में हमारा कानून यह मानता था कि नशा इंसान को और ज़्यादा क्रूअल बना देता है, उसमें दया की भावना ख़त्म हो जाती है और उस कंडीशन में वह कुछ भी कर सकता है। लेकिन 19वीं शताब्दी के अंत तक धीरे धीरे इस कानून में थोड़ा सा बदलाव आना शुरू हुआ और यह माने जाने लगा कि जब व्यक्ति नशे की हालत में होता है तो उसकी सोचने समझने की शक्ति बहुत कम हो जाती है और उस कंडीशन में वह यह नहीं समझ पाता कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है। लगातार अगर शराब का सेवन किया जाए तो इंसान के दिमाग के टिश्यूज में कुछ परमानेंट चेंज आ जाते हैं, जिसे पागलपन की डेफिनेशन दी जा सकती है। भारतीय न्याय संहिता का सेक्शन 23 ये कहता है, कोई भी ऐसी बात को अपराध नहीं माना जाएगा जो उस व्यक्ति के नॉलेज के बिना उसे दिया जाता है और वह उस अपराध को करते समय नशे की हालत में था और ऐसा नशा उसकी मर्जी के खिलाफ उसे कराया गया था, तो इस धारा के तहत सजा में छूट तभी दी जाती है जब वह नशा किसी व्यक्ति के खिलाफ कराया गया था और अनजाने में कराया गया था, यानी कि जब कोई नशीली चीज़ दी गई थी उसे पता नहीं था या फिर उसके खाने में वह चीज़ को मिला दिया गया था जिसकी वजह से उसे नशा हो गया। तो फ्रेंड्स, ये था भारतीय न्याय संहिता का सेक्शन 23। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप LL.B Videos को फॉलो करें एंड चैनल को सब्सक्राइब। Thank you.